जै श्रीराधे दोस्तों मैं स्ट्रोलोजर नीलू चौदरी केपी की बाणी चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो राशी फल की जानकारी के लिए हमारी चैनल केपी की बाणी को जिलू सबस्क्राइब करें राशी की पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखें आज मैं आपको मेश राशी का अगला सब्ता याने की 23 फरवरी से 1 मार्श तक का कैसा रहने वाला है इस बारे में बताने जा रही हूँ तो आईए जानते हैं मेश राशी वालों का स्वास्ते इस सब्ता में आपका स्वास्त पूर्ण तरीके से अच्छा व्यतीत होगा पूरानी समस्याइं समाप्त होंगे मानसिक शांती रहेगी, नींद की समस्या दूर होगी भय नहीं रहेगा, मन खिला-खिला रहेगा व्यवसाई में अच्छी आमदनी होगी इस सब्ता में अजीविका हेतु बौधिक परिश्रम अधिक करना पड़ सकता है व्यापार में मंदी का सामना करना पड़ सकता है रोजगार, वेध्यार्थी अपने कारिशेत्र में आने वाली बाधाओं का शमन कर पाएंगे नौकरी के शेत्र में कारिरत्र लोगों को अच्छानक या किसी के माध्यम से लाब होने की संभावना है पारिवारिक संबंद पारिवारिक सम्मंद में सुक शांती बनी रहेगी, परिवार में कोई धार्मिक कारे कर सकते हैं घर के सदस्यों में आपस में तालमेल अच्छा रहेगा, कोई धार्मिक यात्रा भी हो सकती है दाम पत्ते जीवन अपने जीवन साथी के साथ धार्मिक तालमेल बनाने की कोशिश करें यात्रा करते समय बच्चों अध्वा परिवार सहित साब धानी रखें प्रेम संबंद में प्रस्पर विश्वास रखना होगा प्रेमिका की भावनाओं को समझ कर ही आगे बढ़ें आपको सफलता मिलेगी दोस्तों इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल की डेस्वोट अत्वा प्ली लिस्ट पर जाएं और अपनी राशी अनुसार वीडियो ज़रूर देखें तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी लाइक कमेंटर शेयर कर हमें जरूर बताइए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही लगी बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले आज के लिए बस इतना ही कल तक के लिए इजाज़त दीजिए नमस्तकार जएष्री रादी